गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Daily current affair. ठीक है, हम पावर पॉइंट स्टडी में Daily current affair पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, अभी दो तीन दिन से क्लासेस थोड़ी मतलब आ नहीं रही थी, तो अब कोई दिक्कत नहीं होगी। पीसी में कुछ दिक्कत थी तो इस चक्कर में हो गया। आज है तेईस जनवरी और हम पढ़ेंगे बाईस जनवरी की Daily current affair. ठीक है फ्रेंड्स, और उसमें पहला पॉइंट पढ़ेंगे विश्व के सबसे वृद्ध व्यक्ति। ठीक है, विश्व के सबसे वृद्ध व्यक्ति वृद्ध व्यक्ति थे कौन से? विश्व के सबसे कौन से सबसे बुजुर्ग व्यक्ति हो, सॉरी सबसे बुजुर्ग व्यक्तियों, ठीक है, व्यक्तियों में से एक, ठीक है, व्यक्ति मतलब व्यक्तियों में से एक, जिनका क्या नाम है? स्पेनिया, स्पेनियाई सेंट्रिनियो डे, इनका इतना बड़ा तो नाम है, देखिए आप, स्पेनिया सेंट्रिनियो डे फ्रेंते गार्सी। ठीक है, क्या है विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्तियों में से एक, क्या नाम है इनका? स्पेनियन सेंट्रिनियो डे स्फूर्ति गार्सियो गार्सिया। ठीक है, इनका क्या हो गया? जनवरी में इनका निधन हो गया। ठीक है, क्या हो गया इनका जनवरी में, जनवरी में इनका क्या हो गया? निधन। ठीक है, इनका निधन हो गया। ठीक है, इनका जन्म, ठीक है, इनका जन्म हुआ था फरवरी ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ नौ में। ठीक है, इनका जन्म हुआ था ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ नौ में। इन्होंने दो विश्व युद्ध देखे अपने सामने। ठीक है, मतलब अपने सामने अपनी उम्र में इन्होंने दो विश्व और एक पूरी इतिहास को देखा। ठीक है, एक पूरी शताब्दी को देखा। ये इनकी एज एक सौ बारह साल, एक सौ बारह वर्ष और एक दो सौ ग्यारह दिन। ठीक है, इनका रिकॉर्ड बनाया। ठीक है, एक सौ बारह साल, देखिए इसमें कितना बड़, कितना बढ़िया संयोग है, देख, ठीक ना, एक सौ बारह वर्ष और दो सौ ग्यारह दिन इन्होंने क्या किया, इनके जीवन का, इन्होंने अपने जीवन को जिया। ठीक है, कितना, एक सौ बारह वर्ष और दो सौ ग्यारह दिन। ठीक है, और, और इनके साथ, मतलब इनके साथ और अभी सबसे विश्व की सबसे पुरानी महिलाओं में, मतलब बुजुर्ग महिलाओं में कौन है, इनका नाम है केनतांस तनाका।
तनाका, ठीक है। ये विश्व की सबसे बुजुर्ग महिला है जो कि अभी उन्नीस एक सौ उन्नीस वर्ष की हैं, ठीक है। कितनी? 119 वर्ष की महिला है जो अभी भी जीवित हैं, ठीक है, जो अभी भी जीवित हैं, ठीक है। बेल्जियम की, बेल्जियम ब्रिटिश द्वारा, बेल्जियम और ब्रिटिश, बेल्जियम ब्रिटिश की 19 वर्षीय, ठीक है, 19 वर्षीय, क्या नाम है इनका? जारा रदरफोर्ड, ठीक है, जारा रदरफोर्ड माइक्रोलाइट, इनका ये क्या नाम है? नाम है इनका, रदरफोर्ड के परिवार की होंगी शायद ये, तभी इनका नाम है जारा जारा रदरफोर्ड माइक्रो, ठीक है। ये दुनिया की ऐसी महिला है जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने अकेले, जिन्होंने अकेले ही उड़ान, अकेले ही उड़ान भरने वाली पूरे विश्व के मतलब एक तरीके से चक्कर लगा लिए इन्होंने, ठीक है। उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की महिला, मतलब इनके पास एक प्लेन था जिस जिससे इन्होंने खुद ही मतलब पूरे अकेले ही पूरी जगह ट्रैवल किया इन्होंने, अकेले ही, ठीक है, ट्रैवल किया इन्होंने। कितने इन्होंने पांच महाद्वीपों में, कितने पांच महाद्वीपों में इन्होंने इकतीस देशों की यात्रा की, ठीक है। पांच महाद्वीपों में एक सौ एक सौ इकतीस नहीं, इकतीस देशों की इन्होंने क्या की, यात्रा की, ठीक है, ठीक है। ये इनका क्या नाम था? जारा रदरफोर्ड, जारा रदरफोर्ड माइक्रोलाइट, ठीक है, इनका ये क्या नाम था। इन्होंने अकेले ही, इन्होंने अकेले ही, इन्होंने अकेले ही क्या किया, इन्होंने ग्लोबल, ग्लोबल की परिक्रमा की, परिक्रमा की। एक तरीके से कहने का मतलब क्या है, इनके द्वारा विश्व के सभी एक तरीके से इन्होंने अकेले ही ग्लोबल की परिक्रमा की। ये बेल्जियम ब्रिटिश 19 वर्षीय जारा रदरफोर्ड माइक्रोलाइट हैं। यही पहली महिला है जो बेल्जियम की हैं और मतलब पहली महिला है जिन्होंने बेल बेल्जियम की ये पहली महिला है जिन्होंने उड़ान भरी, ठीक है। एक तरीके से बेल्जियम की भी पहली महिला है और बेल्जियम ब्रिटिश की मतलब विश्व की पहली महिला है जिन्होंने पूरे उसकी उड़ान भरी और बेल्जियम की भी पहली, ठीक है।
क्या नाम है, मियाँ अमोर, ठीक है, मियाँ अमोर मोटली, ठीक है। इन्होंने क्या किया, मियाँ अमोट अमोटली ने क्या किया, ये अमोर अमोटली ने ये बारह बारडोस की क्या बन गई, पीएम दोबारा से, ठीक है। ये क्या हुआ, मियाँ अमारो अमोर मोटली बारह वो की क्या बन गई, दोबारा से पीएम बन गई, ठीक है। इन्होंने 2018 से 2018 से सेवा में, ठीक है, किसकी, बारह बारह वोट की, बारह वोट्स की देश की सेवा में, क्यों 2018 से, और ये दोबारा से क्या वो बन गई, फिर से पीएम बन गई, ठीक है। यह देश है बारह वोडोस, यह ठीक है, यह 400, यह ब्रिटिश उपनिषदों का, यहाँ ब्रिटिश उपनिषद सॉरी उपनिवेश, उपनिवेश बनाने के लगभग 400 साल बाद, 400 वर्ष बाद, 400 वर्ष बाद दुनिया, 400 वर्ष बाद दुनिया का एक सबसे नया गणराज्य बना, सबसे नया गणराज्य बना, ठीक है। और यह नवंबर, कब, नवंबर 2021 में क्या हुआ, नवंबर 2021 में महारानी एलिजाबेथ सेकंड ने, महारानी ब्रिटिश की रानी कौन, महारानी एलिजाबेथ सेकंड ने क्या किया था, यहाँ से अपने राज्य के प्रमुख पद से पंचायत कर दिया था। मतलब इस राज्य को इन्होंने 400 साल तक इस पे ब्रिटिश उपनिषद के रूप में इन्होंने राज किया। किसने राज किया, महारानी एलिजाबेथ सेकंड ने, और मतलब एक तरीके से ब्रिटिश लोगों ने राज किया। अब जो 400 साल बाद इसको क्या हुई, एक तरीके से नए राज बनाने की क्या बोलते हैं स्वीकृति मिल गई किसको, और ये कहाँ से कब से, ये पहले भी रह चुकी, मतलब एक तरीके से पीएम के रूप में रह चुकी, मगर इनके अंडर में। अब ये पूरी तरह से स्वतंत्र रूप से इस चीज़ का क्या करेंगे, निर्वहन करेंगे, इस देश का स्वतंत्र रूप से निर्वहन करेंगे, ठीक है। जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के रियासी जिले, रियासी जिले में जैरी बस्ती, रियासी जिले में जैरी बस्ती को केंद्र शासित का फर्स्ट, किसका, केंद्र शासित का, केंद्र शासित का केंद्र शासित प्रदेश का फर्स्ट, फर्स्ट दूध गांव घोषित किया, ठीक है। क्या हुआ, केंद्र शासित ने क्या किया, अपना पहला, पहला फर्स्ट दूध गांव किसको घोषित किया, जम्मू कश्मीर के रियाल जिले में जोरा बस्ती केंद्र शासित का फर्स्ट गांव हो गया, ठीक है। इसमें एकीकृत योजना के तहत, किसके एकीकृत, किसके एकीकृत डेयरी विकास योजना के तहत, किसके एकीकृत, ठीक है, एकीकृत डेयरी विकास, डेयरी विकास योजना के तहत, योजना के तहत क्या किया गया, क्या किया गया, फिफ्थ संतावन और संतावन और डेयरी फार्म की क्या की मंजूरी, डेयरी फार्म की मंजूरी दी दी गई, ठीक है। एकीकृत डेयरी विकास योजना के तहत संतावन और डेयरी फार्म की क्या दे दी गई, क्या दे दी गई, एक तरीके से वो दे दी गई मंजूरी, ठीक है। इस डे और, और पांच पशुओं वाले, जैसे किसी के पास पांच, पांच पशु हैं तो उसको डेयरी इकाई के तहत, किसके डेयरी इकाइयों के तहत फिफ्टी परसेंट का अनुदान दिया जाएगा, अनुदान दिया जाएगा। कितना, फिफ्टी परसेंट का अनुदान दिया जाएगा दूरी दूध गांव में, ठीक है, किसमें, दूध गांव में, दूध गांव के, दूध गांव में साढ़े तीन सौ गायों के लिए, ठीक है, साढ़े तीन सौ गायों के लिए कितने, सेवेंटी थ्री व्यक्तिगत, व्यक्तिगत डेयरी इकाइयाँ हैं। ठीक, कहने का मतलब क्या है कि इसमें विकास योजना के तहत फिफ्टी थ्री, फिफ्टी सेवन और डेयरी फार्म खोले जाएंगे, जिसमें पांच पशुओं के डेयरी इकाई के लिए पचास प्रतिशत का अनुदान, मतलब सरकार इसका खर्चा उठाएगी, ठीक है। और दूध गांव में तीन सौ सत्तर गायों पर, ठीक है, तीन सौ सत्तर गायें हैं, ठीक है, जिसके लिए सेवेंटी थ्री व्यक्ति डेयरी इकाई है, मतलब एक तरीके सेवेंटी थ्री व्यक्ति के पास साढ़े तीन सौ सत्तर गायों का क्या किया गया है, एक तरीके से ये इनका दूध निकालते हैं और बेचते हैं, जो सरकारी तौर पर अब सरकार इस चीज़ को इनको संरक्षण एक तरीके से देगी।
pm modi ने, ठीक है, pm modi ने फरवरी क्या किया, pm modi ने फरवरी 2022 में हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद में रामानुज, ठीक है, रामानुज, रामानुजाचार्य की 216 फुट, कितनी, 216 फुट की प्रतिमा का अनावरण करें किया, सॉरी अनावरण करेंगे, ठीक है, जिसे किसके नाम से, statue of, statue of equality के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। क्या हुआ, pm modi ने फरवरी में हैदराबाद के रामानुज की 216 फुट की प्रतिमा का क्या किया, अनावरण। मतलब एक तरीके से उन्होंने बोल दिया कि हम फरवरी में इस चीज़ का अनावरण कर देंगे और उनको इस चीज़ के लिए पैसा दे दिया, ठीक है। और इस, इस इसका क्या नाम होगा, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी, ठीक है, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से इसको जाना जाएगा, ठीक है, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से जाना जाएगा। ये ग्यारहवीं सदी के, किसके, ग्यारहवीं सदी के संत और समाज सुधारक थे, समाज सुधारक थे ये, क्या थे, ग्यारहवीं सदी के संत और समाज सुधारक थे ये, ठीक है। इन्होंने क्या, और इनकी कहाँ पे प्रतिमा, कहाँ पे इनकी, शमशाबाद, ठीक है, इनकी शमशाबाद में 45 एकड़ के परिसर में, कितने, 45 एकड़ के परिसर, ठीक है, 45 एकड़ के परिसर में, ठीक है, क्या होगा, इनका मूर्ति का अनावरण होगा, ठीक है। और यह पंच लोहे की बनी होगी, ठीक है। इस पंच लोहे में सोना, चांदी, जस्ता, सोना, चांदी, जस्ता, पीतल और तांबा, तांबा होगा, ठीक है। क्या होगा? पंच लोहे की सोने की ये प्रतिमा बनी होगी जिसमें सोना, चांदी, जस्ता, पीतल, तांबा होगा, ठीक है। ठीक है, इस पे, इस पे इसकी कितनी 216 फुट की क्या है इसकी ऊंचाई है, ठीक है। लद्दाख में, कहाँ पे? लद्दाख में, किसके? खेलो इंडिया, खेलो इंडिया, ठीक है, किसके? खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत लद्दाख में क्या किया गया? लद्दाख में एक फुटबॉल स्टेडियम का, एक फुटबॉल स्टेडियम, एक फुटबॉल स्टेडियम के लिए अपना first open synthetic, synthetic track, synthetic track और फुटबॉल टर्फ को मिला, और फुटबॉल टर्फ मिला, ठीक है। क्या हुआ? लद्दाख को खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत एक फुटबॉल स्टेडियम और फर्स्ट ओपन सिंथेटिक ट्रैक और फुटबॉल टर्फ मिला, ठीक है। इसकी लागत दस सौ अड़सठ करोड़ रुपए की है। कितनी? दस सौ अड़सठ करोड़ की लागत से बना है, ठीक है। और इसमें स्पूटुक, स्पुटुक बेल्ट, ठीक है, स्पुटुक बेल्ट में कितनी? तीन सौ नहीं, एक सौ, एक सौ तीस नहरों पर ट्रैक और फुटबॉल टर्फ के आकार का निर्माण होगा। फुटबॉल टर्फ के आकार में क्या होगा? इस चीज़ का निर्माण होगा, ठीक है। इस चीज़ को बताया गया है, क्या होगा? निर्माण होगा, ठीक है। स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने, किसके? स्कॉटलैंड के, स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों के द्वारा, किसके? स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों द्वारा, वैज्ञानिकों के द्वारा इन्होंने क्या किया? एआई तकनीक से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तकनीक से क्या किया इन्होंने कुछ मिनटों में ही, ठीक है, कितने? कुछ मिनटों में ठीक है, कुछ मिनटों में क्या किया इन्होंने कोविड नाइन्टीन, ठीक है, कोविड, ठीक है, क्या किया इन्होंने कोविड नाइन्टीन की सटीक, मतलब एक तरीके से क्या किया स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने इंटेलिजेंट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट के तहत इन्होंने कुछ मिनटों में ही कोविड नाइन्टीन के वायरस को पता लगाने और कोविड नाइन्टीन के 98% सटीक तरीके से, कितने 98% सटीक तरीके से ये बताया कि इस व्यक्ति को कोरोना होगा कि नहीं होगा, किस, किस के, और इसमें क्या किया गया, किसकी मदद से, एक्सरे की मदद से, एक्सरे की मदद से, ठीक है, सिर्फ ओनली एक्सरे की मदद से ये बता सकते हैं कि इसको व्यक्ति को कोरोना हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। और इस, इस यूनिवर्सिटी का क्या नाम है, university of the west of Scotland, ठीक है। एक तरीके से इन्होंने इस, इस तकनीक का क्या की खोज की, ठीक है, कि कुछ, कुछ मिनटों में ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट के तहत इस चीज़ का पता लगाया जा सकता है, ठीक है। इसमें कौन सा रह गया, त्रिपुरा में, ठीक है, कहाँ पे, त्रिपुरा में। क्या हुआ, त्रिपुरा में, कहाँ पे, त्रिपुरा, सॉरी सॉरी त्रिपुरा में कौन सा, कोकोबारा को, ठीक है, दिवस मनाया गया, ठीक है, कोकोबारा को दिवस के रूप में मनाया गया। ये इनकी त्रिपुरा की क्या है, एक भाषा है, इनकी आधिकारिकता भाषा है जिसको तो को कोकोबारा को कहते हैं, ठीक है, इनकी आधिकारिक भाषा है। इस भाषा को लेके इन्होंने अपना जश्न मनाया है, ठीक है, भाषा के विकास के लिए अपना जश्न मनाया है, ठीक है। ये चवालीसवां, कौन सा, चवालीसवां दिवस था, ठीक है, चवालीसवां दिवस के रूप में मनाया गया। ये कितनी तारीख को, नौ उन्नीस जनवरी दो हज़ार बाईस को इस जश्न के रूप में मनाया गया, ठीक है। इसको कब मान्यता मिली, इस आधिकारिक भाषा को, इस आधिकारिक भाषा को, इस आधिकारिक भाषा को कब मान्यता मिली थी, इस आधिकारिक भाषा को सत्रह सौ उन्नीस सौ उनतालीस, मतलब सॉरी उन्यासी में इस चीज़ को क्या मिली कि आधिकारिक भाषा को, आधिकारिक भाषा को क्या की मिली थी? मान्यता, एक तरीके से मान्यता दी गई थी, ठीक है। और लास्ट पॉइंट और रह गया, ऑपरेशन खत्म, ऑपरेशन खत्म क्या हुआ? ऑपरेशन खत्म नामक जो पुस्तक, नई पुस्तक का विमोचन किया, ठीक है। इसका मतलब पूरी तरह से पुस्तक को क्या हो गया, आ, मतलब एक तरीके से पूरी पुस्तक को लिख दिया गया। इसमें दो पत्रकारों, ठीक है, दो पत्रकारों का प्रमुख रोल है, ठीक है, जिसका नाम क्या है? अरसी, अरसी गुंजू, ठीक है, और अश्वनी, ठीक है। क्या हुआ? अश्वनी भट्टनगर, भट्टनगर, ठीक है। इसमें क्या था, ये दोनों प्रमुख चश्मदीद गवाह थे, ठीक है। ऑपरेशन खत्म के क्या थे? चश्मदीद गवाह थे। थैंक्स फ्रेंड, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।